हाँ जी, आगे के सारे कितना अच्छा लग रहा है आप लोगों को देख। ऐसे बैच होने चाहिए गले तक भरे हुए, ताकि जब रिवीजन हो ऐसा लगे कि रौद्र रूप प्रकट हुआ है कोई विद्यार्थी। आए जा रहे हैं, और खुशी की बात है कि अभी आए जा रहे हैं। स्थान ग्रहण करो साहब, फटाफट आ जाओ। पदभार तो नहीं कह सकता, पद तो भी बाद में ग्रहण करवाएंगे। चलिए जी, तो जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा, बाहुल्य हो चुका है विद्यार्थियों का, मजा आने वाला है बहुत। हम लोगों को आज एक नए अध्याय की शुरुआत करनी है। सबको पता है कि क्यों कर रहा हूं मैं, सबको हर चीज को पहले ही मैंने क्लियर करके फिर तैयारी करवा रहा हूं आज। लेकिन एक बात ध्यान रहे, सिद्धांतों वाले मसले जहां जहां आएंगे वहां वहां अब हम अपना पढ़ने का तरीका बदलेंगे। सिद्धांतों को हम वीडियो फुटेज यानी कि एक फिल्म के माध्यम से पढ़ रहे हैं, ये एक नई शुरुआत है। इसमें देखते हैं कि हमें आनंद आता है या क्या है। वैसे तो मुझे लगता है कि आना चाहिए आनंद। डिजिटल पैनल अगर लगा है तो आनंद पूरे लीजिए इसके। खाली बर्थडे के ऊपर यूट्यूब पर बर्थडे का गाना बजा देना ही पैनल नहीं होता है। सिद्धांत अगर डिजिटलाइज तरीके से पढ़ाए जाएं तो थोड़ा ज्यादा अच्छा लगेंगे। अब पहली बात तो बात यह है कि जो पढ़ाई का अपना क्रम है उसमें शिक्षा मनोविज्ञान की पृष्ठभूमि, अभिप्रेरणा, अधिगम, समायोजन, बुद्धि, व्यक्तित्व, व्यक्तिगत भिन्नताएं, इस तरीके के और विकास, ये टॉपिक अपन पढ़ते हैं। पर अभी अपन पहले टारगेट कर रहे हैं सरल सरल टॉपिकों को, क्योंकि कठिन तो फिर आएंगे ही। विकास हुआ, अधिगम हुआ, व्यक्तित्व हुआ, पर जितना सरल हो सके पहले उतनी सरल चीजें पहले पढ़ ली जाए तो ज्यादा बढ़िया है, क्योंकि नियम यही कहता है कि हमें सरल से कठिन की ओर ही चलना चाहिए। और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए मैं साइकोलॉजी की एक और सरल टॉपिक की शुरुआत करना चाह रहा हूं, और वो इतना सरल है कि पहली बात तो पेपर में सवाल दो देगा, मात्र दो, और यह भी तय है कि कहां से आते हैं। और दूसरा मात्र और सिर्फ मात्र पांच लेक्चर का ही टॉपिक, मात्र पांच लेक्चर यानी कि पांच घंटे का। तो मैं चाहता हूं कि पहले वो एक सरल टॉपिक अपना हो जाए, तो थोड़ा क्या है कि ये भी हो जाए दिल में कि हाँ यार सिलेबस बहुत तगड़ी स्पीड से चल रहा है, बढ़िया, सही टाइम पे फ्री हो जाएंगे, वैकेंसी आते हम ही तैयार है बढ़ने के लिए PTI, एक मन में ही आ जाएगी बात। और दूसरा यह है कि फिर आखिरी के टाइम पे अपन कठिन टॉपिकों को पहले रख लेंगे। तो मैं चाहता हूं एक आखिरी सरल टॉपिक पहले ले लिया जाए ताकि वो पढ़ने में भी मजा आ जाए और आप लोग एक दूसरे के साथ ढल भी जाए थोड़ा माहौल में।
क्यों गुरुजी? तो आइए, क्यों हंस रहे हो तुम लोग, क्या कह रहा हूं ऐसा मैं? हाँ, छोटी छोटी चीज बस तो यार, ऐसे क्या कर रहे हो? आओ पहले तुम्हारा थोड़ा मनोरंजन कर दिया जाए। एक ऐसा टॉपिक जिसको पढ़ने के बाद तुम्हारा रोम रोम प्रसन्न हो जाएगा। हेडिंग डालें समायोजन। वैसे कईयों ने कर लिया है यहां आकर के समायोजन, थोड़ा कर रहे हैं, हेडिंग लगाओ नए अध्याय की। साहब आपकी बात नहीं हो रही साहब, मैं इनकी बात कर रहा हूं, देखो कितने खुश लग रहे हैं। समायोजन क्या करना है पता है ना, हेडिंग डालनी है जी, इसके लिए तो हम प्रसिद्ध हैं काफी। चलिए अब अपने अपने अस्त्र शस्त्र नीचे रख दीजिए। आपको तो पता ही है हमारी आदत, पहले बोर्ड को गले तक भरेंगे हम, उसके बाद लगेगा कि हाँ अब उतारना चाहिए तब उतारेंगे, और वो भी तसल्ली से उतारेंगे बिना आवाज किए, क्योंकि आपकी संख्या ज्यादा होने का मतलब है एक आदमी ने धीरे धीरे बोला ना तो भी आवाज यहां तक आ जाएगी, इसलिए ज्यादा संख्या हो गई है। और अब देखो कंपटीशन कितना बढ़ गया है, देखो साहब गुरुजी कितना कम, गला काट प्रतिस्पर्धा है, इसलिए अपने गले को बचा के रखो, पढ़ाई में ध्यान रखना। चलो ये देखिए साहब, समायोजन पहली बात तो है क्या। तो दोस्तों इस समायोजन को आप सिर्फ पेपर में इस लिहाज से पढ़ के जाना कि दो सवाल आपके सही हो जाए। इस समायोजन का अगर हम संधि विच्छेद करें तो मुझे तो ये दो शब्द निकलते हुए नजर आ रहे हैं। क्या लिखा हुआ है? इतने होकर के भी इतनी सी ही आवाज। एक बार और, बहुत बढ़िया, गर्दा उड़ा दिया कहते। इतना तेज भी नहीं रखना कि पड़ोसी वाला बोले कि मैं मर रहा हूं, ये कौन है, है ना। हार्ट अटैक मत ला देना बापड़े के ऊपर, क्लासेस चल रही है बच्चों। इसमें सम का मतलब होता है अच्छी। कहीं जोड़ लगा रहे भाई, गड़ो साफ करवा के चक्कर में कहीं बाहर में निकाल दीजिए। और आयोजन का मतलब होता है व्यवस्था। भाई संधि विच्छेद का नियम यह है कि संधि विच्छेद तभी हो सकता है जब संधि विच्छेद के बाद निकलने वाले दोनों शब्दों के कोई अर्थ निकलते हो। तो सम का मतलब अच्छी, आयोजन मतलब व्यवस्था, और दोनों को जोड़ दे तो बस यही तो दिक्कत है तुम्हारी। अगर दोनों को जोड़ के अच्छी व्यवस्था ही करना होता तो फिर तो यही ठीक था ऊपर तक ही। दोनों को जोड़ दे तो अच्छी व्यवस्था, जीवने की बढ़िया व्यवस्था, दोनों को जोड़ दो तो सुव्यवस्था। सुव्यवस्था एक शाब्दिक अर्थ निकलता है इसका। अब इसी समायोजन को अगर थोड़ा सा अंग्रेजी में देख लिया जाए तो पढ़ के बताएंगे क्या लिखा हुआ है, एडजस्टमेंट। और आपको तो पता ही है जिंदगी का नाम ही एडजस्ट करना है। एडजस्ट कर रही तो रहे जिंदगी भर, आज तक करती क्या रहे हम, सारी जिंदगी एडजस्ट ही करते रहेंगे हम। अभी ग्रेड थर्ड में नौकरी नहीं लगी तब तक एडजस्ट है, उसमें लग जाएगी तो फिर सेकंड ग्रेड का बनने का मन करेगा तब एडजस्ट करेंगे, फिर फर्स्ट ग्रेड का, फिर सीधा प्रधानमंत्री बनेंगे आप एक दिन भारत का। एडजस्टमेंट जिसका अंग्रेजी अर्थ है, इसको भी अंग्रेजी में एक शाब्दिक अर्थ के रूप में देखा जाता है टू मैनेज, यानी कि किसी भी चीज से संबंधित क्या करना दोस्तों, व्यवस्था। तो आप इधर देखो, इसका हिंदी अर्थ भी सुव्यवस्था है और अंग्रेजी अर्थ भी व्यवस्था ही निकला है, यानी दोनों ही तरफ व्यवस्थाएं बैठाने की बात हो रही है। अब मुद्दा यह है कि ये तो वो है किताबी भाषा का शाब्दिक अर्थ जहां से पेपर में सवाल बन जाता है, पर हम अगर मान लो कोई रोड चलता आदमी हमसे पूछ ले भी समायोजन पढ़ रहे हो तुम, किसको कहते हैं समायोजन, तो दस प्रकार की बातें हैं किताबों में। किताबों में लिखा हुआ है कि किसी की इच्छा, आवश्यकता, विचारों का परिस्थितियों के हिसाब से अनुकूलित हो जाना समायोजन है। पर इतनी बात हमारे भेजे में आज तक घुसी कहां है? हम तो वो अर्थ देखेंगे जो हमारे दिमाग में सेट हो जाए फटाफट। आगे भी मैं ही लिखूं क्या? ऐसी भी क्या बात कर दी भाई तुमने, जो प्राण गले तक आगे तुम लोगों के हंस के। चलिए, तो अब आपसे कोई पूछे समायोजन कैसे कहते हैं, तो बड़ा ही आसान शब्दों के अंदर मैंने बताने की कोशिश की है और याद भी बड़ा आसानी से हो जाएगा। क्या लिखा हुआ है ये? बस जैसे आप कोई पूछे समायोजन कैसे कहते हैं, तो बोले भैया स्वयं को अगर परिस्थिति के हिसाब से ढाल लिया तो समायोजन है, और मेरे हिसाब से ये याद भी रह जाएगा आपको। अब पेपर के अंदर एक नए टाइप का सवाल बना कि समायोजन जो ये आप पढ़ रहे हो, इस समायोजन के फॉर्मेट यानी कि स्वरूप कितने हैं। अब जब आदमी इसको पढ़ के गया, इसके तुरंत बाद अगले टाइम पेपर में यह आ गया कि समायोजन के प्रकार कितने हैं। अब लफड़ा यह है कि कुछ लोग स्वरूप को ही प्रकार बता रहे हैं पढ़ाते टाइम और पेपर में सवाल गलत हो रहा है, लेकिन आपको दिमाग में यह बात ध्यान रखनी है, प्रकार अलग हैं और स्वरूप अलग है। Its types and its format, ये दोनों अलग चीजें हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि समायोजन के स्वरूप कितने होते हैं, तो आप केवल उसे कितने बता के आएंगे? दो, सिर्फ दो। पहला पढ़ के बताएंगे व्यक्तिगत आत्म, और दूसरा क्या बताएंगे? अगर इसमें भी तकलीफ हो रही हो तो ये आखिरी के शब्द देख लो आप। पहले में तो क्या है? आत्म, आत्म, और दूसरा क्या है? अन्य। समझ गए ना मामले को? पर लफड़ा यह है कि वहां अंग्रेजी शब्द आपको दुखी कर सकते हैं। व्यक्तिगत आत्म को तो कहा जाता है इंट्रापर्सनल, इंट्रापर्सनल, और अन्य को कहा जाता है इंटरपर्सनल। खाली यहां पर तो ए गायब है और इधर ए लगा हुआ है। समझ गए मेरी बात? इतना ही फर्क है। और हिंदी नाम बदल सकते हैं पेपर में, इसलिए कोशिश करना अंग्रेजी नामों पर फोकस रहे। और वैसे अगर अर्थ के हिसाब से देखें तो ये तो क्या लिखा हुआ है? आत्म, और दूसरा क्या है? अन्य। आत्म किससे संबंधित होता है और अन्य किससे संबंधित होता है? बस। मान लीजिए कि मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ता था और ट्वेल्थ क्लास में अच्छी परसेंटेज बनने के बाद में साइंस मेरा सब्जेक्ट था। अब जो मैं कह रहा हूं वो सारी घटनाएं काल्पनिक हैं, इनका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है मेरे से। भाई आप सोचोगे अरे यार गुरुजी तक यह हालत चाहिए, ऐसे कुछ। बारहवीं क्लास पास करने के बाद मेरे मन में आता है कि मैं डॉक्टर बनूं, तो इसके लिए मुझे नीट यानी कि ए आई पी एम टी की तैयारी करने का मन हुआ। अब साहब मैंने अपने घर के हालात देखे, बोले यार अपने घर के हालात ऐसे तो है नहीं कि यार पांच पांच दस दस बीस बीस लाख रुपए लगा देंगे। तो मैंने अपनी इच्छाओं को दबाते हुए, किसी ने कहा नहीं मेरे को, अपने ही हाथों अपनी ही इच्छाओं का मैंने गला घोट दिया। और फिर मैंने सोचा कि नहीं यार फालतू में पैसे लेंगे पिताजी के, अपन तो ग्रेजुएशन करके और कोई बड़े लेवल की दूसरी तैयारी कर लेंगे I S U P S C की। तो इसका मतलब यहां समायोजन जो हुआ है वो मैंने किसके साथ किया है? किसी के दबाव में किया है या खुद के साथ ही किया है? तो आप अगर अपने हाथों अपनी इच्छाओं का गला घोट रहे हैं तो आप कौन सा समायोजन कर रहे हैं? व्यक्तिगत आत्मा। और यही चीज अगर मेरे पिताजी मुझे कहते कि नहीं एक बेटा घर की हालत ऐसी नहीं है, देख मैं चाहता हूं कि तू है ना, अ, सीए बने, तो छोड़ ये साइंस है, तो सीए की तैयारी कर, और मैं उनके दबाव में आकर के सीए की तैयारी में लग जाऊं, तब कौन सा समायोजन होगा? क्योंकि अन्य खुद के साथ नहीं दूसरों के साथ होता है।
तो अपने हाथों अपनी इच्छाओं का गला घोटना, ये तो कौन सा समायोजन कहलाएगा? बोलो, बढ़ने दो ना व्यक्तिगत को, सीधा शब्द बोलो ना आप, तो आवाज नहीं आई मुझे। और अगर दूसरे के दबाव में काम हो रहा है तो अन्य, इसमें तो कोई तकलीफ है ही नहीं। अब साहब उसने पूछ लिया समायोजन कितने प्रकार का होता है, तब उसे प्रकार बताए गए तीन। तो समायोजन के स्वरूप पूछे तब तो बताने हैं दो, और प्रकार पूछे तो तीन। पहला तो कौन सा होता है? रचनात्मक, जिसे अंग्रेजी में क्या कह सकते हैं? क्रिएटिव, कुछ क्रिएट करना, कुछ बनाना। दूसरा कौन सा होता है? मानसिक शोधन या मानसिक शुद्धिकरण, जिसे मेंटल सब्लिमेशन या मेंटल प्योरिफिकेशन के नाम से जाना जाता है। और तीसरा कौन सा है? स्थानापन्न, जिसे अंग्रेजी में ट्रांसफरेबल समायोजन या एडजस्टमेंट कहा जाता है। अब ये क्या है, अभी इनकी चर्चा नहीं करेंगे, मेरा मेमोरी कार्ड करप्ट हो सकता है आपका। अभी तो फिलहाल ये जानने की तीन होते हैं। तो सामने देखो और बताओ कि आप ये कौन सा टॉपिक चालू कर रहे हैं आज? समायोजन का संधि विच्छेद, सम का मतलब, आयोजन का मतलब, जोड़ दो तो समायोजन को अंग्रेजी में क्या कहा? अंग्रेजी अर्थ हिंदी में क्या कहते हैं? समायोजन के रूप कितने होते हैं? पहला, दूसरा, आत्म किससे संबंधित, अन्य किससे संबंधित? समायोजन के प्रकार कितने? पहला, दूसरा और तीसरा। छाप डालो ऐसे कैसे।
रचनात्मक में लिखा हुआ है क्रिएटिव, मानसिक शोधन में लिखा हुआ है मेंटल सब्लिमेशन, और स्थानापन्न में लिखा हुआ है ट्रांसफेरेबल।
अब तो उतार लिया होगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले वो जो रचनात्मक लिखा है ना अपने पहला प्रकार समायोजन का, उसकी हेडिंग डालनी है और पूरी डालनी है, रचनात्मक समायोजन। अंग्रेजी मत लिखना, वो एक ही बार बहुत है भैया। सबसे पहले हेडिंग डालो रचनात्मक समायोजन, क्रिएटिव एडजस्टमेंट। अब इसको ऐसे मत समझना किताब की भाषा में, जैसे मैं सिखा रहा हूं वैसे समझना। मान लीजिए आपकी किसी व्यक्ति के साथ लड़ाई हो गई है और वो व्यक्ति कोई और है, दूसरा है, तब तो आप उसको आड़ा पटक के और सूत लो, कोई तकलीफ नहीं है, गुस्सा निकाल लो, दो सपाटे खींच के दो पांच साढ़े। लेकिन अगर लड़ाई आपके ही घर के किसी के आदमी से हो जाए तो फिर भैया चुप रहने भलाई। मान लीजिए आपका, आपके पिताजी ने आपको डांट दिया बहुत ज्यादा, तो उस समय हम उम्र के इस पड़ाव पर हैं कि क्रोध तो हमें भी आता है, गुस्सा हमारे अंदर आ रहा है भयानक, ऐसा लग रहा है किसी भी क्षण ये ज्वालामुखी फटेगा। लेकिन दिक्कत यह कि अगर ये ज्वालामुखी फटा तो उसके बाद जब ये ज्वालामुखी शांत होगा तब आपको बहुत ज्यादा आत्मग्लानि का अनुभव भी होगा कि मैंने अपने पिताजी से क्या कह दिया, मुझे ये नहीं कहना चाहिए था ये गुस्से में। तो उस समय आपको अपने ऊपर कंट्रोल करना पड़ता है। तो मान लीजिए आपका अपने पिताजी से झगड़ा हो गया है और मामला इतना आ गया है कि आप बस कुछ कहने वाले हो, उस समय आप अपने ऊपर नियंत्रण करने के लिए जो काम करोगे वो यह है भैया, सीधा वहां से निकल जाओ, अपने आप को दरवाजे के अंदर कर लो बंद, और गुस्सा जब आ रहा है उससे अपने दिमाग को डाइवर्ट करने की कोशिश करो। और उसके लिए आप क्या कर सकते हो, कोई ड्राइंग कर लो, कोई पेंटिंग बना लो, कोई चित्रकारी वगैरह कर लो। तो आप खुद ये नोटिस करोगे कि आप अगर ड्राइंग कर रहे हैं तो ड्राइंग करने में लगभग आधा पौना घंटा तो लग ही जाएगा। ड्राइंग करने के बाद आप ये फील करेंगे कि जो गुस्सा आपको आ रहा था वो गुस्सा पूरी तरह से क्या हो चुका है, शांत। और बाहर जाकर के आपने देखा कि पिताजी भी शांत हैं, अब वापस वही माहौल बन गया, वापस से सब कुछ ठीक हो गया। लेकिन अगर आप उस समय अपना दिमाग डाइवर्ट करने के लिए काम नहीं करते तो निश्चित रूप से स्थितियां बिगड़ सकती थी। इसका मतलब अपने दिमाग को शांत रखने के लिए यदि आप चित्रकारी या पेंटिंग, ड्राइंग इस तरीके की काम कर रहे हैं तो उस समायोजन को क्या कहा जाएगा, रचना। समझ गए मेरी बात? लिख डालो। अपने क्रोध को शांत करने हेतु, अपने क्रोध को शांत करने हेतु, अपने क्रोध को शांत करने हेतु ड्राइंग अथवा चित्र बनाना, ड्राइंग अथवा चित्र बनाना, ड्राइंग अथवा चित्र बनाना। अब ये आप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं ताकि वो जो उस समय गुस्सा आ रहा है उसे आप क्या कर सकें, शांत, और अपने दिमाग को उस टॉपिक से क्या कर सकें, डाइवर्ट। नेक्स्ट नंबर दो, मानसिक शोधन समायोजन। मानसिक शोधन समायोजन, मेंटल सब्लिमेशन एडजस्टमेंट, मानसिक शोधन समायोजन। अब मैं हर एक चीज को दैनिक जीवन से जोड़ के बताता हूं ताकि वो चीज क्या फटाफट भेजे में घुस जाए। हुआ क्या साहब, एक लड़का था जो गवर्नमेंट के सचिवालय के अंदर बाबू की पोस्ट पर लग गया, LDC बन गया वो, लोअर डिवीजन क्लर्क। तो साहब उसके पिताजी को लगा कि अब तो शादी तो इसकी यूं हो जाएगी, क्योंकि सरकारी नौकरी लगते ही काम सेट है मान लो आप तो, और वो खुद को पता लग जाएगा आप में से कईयों को। तो अब वो साहब LDC क्या था, उसको इस, उसको और उसके बाप को इस बात का प्राउड हो गया कि साहब इसका तो अब हमारा विवाह तो यूं हो जाएगा दो मिनट में, और हम जो डिमांड करेंगे वो देगा अगला। और बात ये भी हुई। अब साहब रिश्ते आने लगे, रिश्ते आते, लेकिन कम से कम पचास रिश्ते आए और पचास रिश्तेदारों ने ही मना कर दिया कि साहब नहीं नहीं हम तो विवाह नहीं कर सकते साहब। काफी रिसर्च के बाद पता चला कि ये क्यों हो रहा है। तो जब भी कोई रिश्ता अपनी बेटी का रिश्ता लेके आता है तो बाप हमेशा दो काम करता है, एक तो लड़के के और पिताजी का पूरा व्यवसाय, क्या जमीन जायदाद है, ये तो देखता ही आजकल हो ही रहा है, और दूसरा ये भी देखता है कि उस लड़के का कैरेक्टर, संस्कार और चरित्र कैसा है। और ये बात अगर पता करनी हो तो पड़ोसी सबसे बढ़िया आदमी। बाद में पता चला कि पचासों रिश्ते मनाही इसलिए हुए क्योंकि बगल में जो शर्मा जी है उन्होंने तगड़ा रायता फैला रखा है। वो जाते ही लड़की का, जैसे कोई लड़की वाले देखने आते तो शर्मा जी खड़े हो जाते गेट के पास आके और बोले अच्छा और साहब अरे अरे हम लड़की के लिए रिश्ता देख रहे हैं, बुरा मत मानना तो एक बात कहूं, क्या यहां नहीं कह सकता, मेरी इमेज है सोसाइटी, पान वाले की थड़ी पर मिलो, टेंशन में बाप साहब वहां पान वाले की थड़ी जाते, जिस छोरे से रिश्ता करने आए हो क्या जानते हो उसके बारे में? हम तो ये जानते हैं साहब ये तो बाबू है। बोले बाबू तो कई प्रकार के होते हैं, कई प्रकार के बाबू होते हैं, ये जिस टाइप का बाबू है पहले उसको समझो आप प्रकार बाबू का। बोले कैसा बाबू? बोले ये एक भ्रष्ट बाबू है, करप्ट है, ड्रिंक करता है, सारी अय्याशियां करता है, सिगरेट ऐसे फूंकता है जैसे कि कोई कहता है ना कि दो टाइम तीन टाइम की रोटी खाता है ना, ऐसे फूंकता है किलो के हिसाब से।
खींचता है मामला और ड्रग्स लेता है। जैसे ये बात पता चली तो एक बात बताओ, चाहे कितने ही बढ़िया सरकारी पोस्ट हो, बाप ऐसे घर में अपनी बेटी क्यों भेजेगा भाई? तो सारे रिश्ते मनाही हो गई। जब ये बात उस लड़के को और उसके पिता को पता लगी तो लड़का और उसका पिता आत्ममंथन करते हैं बैठ के यार पचास रिश्ते आए, पचास रिश्ते ठुकरा दिए गए। बोले यार ये क्यों हो रहा है? तो उसके पिताजी ने कहा देख बेटा, अगर तू ये चाहता है कि तेरा विवाह हो जाए, तो सेटल्ड हो जाए, लाइफ में एक स्थायित्व आ जाए, तो भाई तुझे अपनी ये जितनी भी गलतियां हैं ना, इनको जल्द से जल्द सुधारना होगा। जितनी भी तेरी अशुद्धियां हैं ना, उन सब का शोधन यानी कि शुद्धिकरण करना होगा। और उस लड़के ने तय कर लिया कि अब वो सुधार करेगा। अब वो सीधा अपने ऑफिस जाता, ऑफिस से घर आता, सुबह शाम भगवान की पूजा अर्चना करता और सिगरेट पीना, तंबाकू, गुटखा, ड्रिंक करना, ये सब उसने त्याग दिया। इस बात को लगभग सा, साल भर बीत गया। जो बगल में शर्मा जी रहते थे उनको भी इस बात का एहसास हो गया, छोरा तो सुधर गया है। अब एक रिश्ता आया, उस रिश्ते के आते ही शर्मा जी फिर साइड में खड़े थे। बोले क्या करने आए हो? रिश्ता लेके आए हैं। बोले कि कुछ बताना चाहता हूं इसके बारे में। हाँ बता। लेकिन अब की बार पान की थड़ी पे नहीं गया शर्मा जी लेके उसको, वहीं समझा दिया, छोरा एक नंबर है, बढ़िया छोरा, दिया लेकर के भी घूमोगे ना तो ऐसा छोरा नहीं मिलेगा, गजब छोरा है, गजब, इस संसार का सर्वश्रेष्ठ लड़का है। मैं तो कहता हूं अभी रुपया नारियल देके पका रहो आप। लियो साहब, रिश्ता हो गया, छोरे का ब्याह हो गया, स्कॉर्पियो एस इलेवन क्लासिक आ गई, सब काम बढ़िया हो गए साहब छोरे के। लेकिन आप सोचो इतने दिन से ये काम अटका हुआ क्यों था? क्योंकि लड़के में कई बुराइयां थी और उसने उन बुराइयों को त्याग करके जब अच्छाइयों को अपनाया तब जाकर के ही उसका क्या हो पाया, ब्याह। ब्याह लिखो इस, वो बोल रहा समय ब्याह हुआ भाई, इसमें क्या है, इसमें लिखो, अपनी गलतियों को त्याग कर, अपनी गलतियों को त्याग कर अथवा बुराइयों को त्याग कर, अपनी गलतियों को त्याग कर अथवा बुराइयों को त्याग कर अच्छाइयों को अपना लेना, अपनी गलतियों को त्याग कर या बुराइयों को त्याग कर अच्छाइयों को अपना लेना मानसिक शुद्धिकरण कहलाता है। अच्छाइयों को अपना लेना मानसिक शुद्धिकरण कहलाता है।
जैसे आपने वाल्मीकि जी का नाम सुना है? वाल्मीकि जी का। वाल्मीकि जी पहले डाकू थे, आते जाते राहगीरों को मार देते थे, वो लूट लेते थे, और साहब बहुत कुख्यात हो गए थे उस एरिया में कि साहब वहां पर एक वाल्मीकि नाम का डाकू है, वो मार देगा साहब जाते ही। लेकिन वाल्मीकि जी ने एक दिन गलती से नारद जी को पकड़ लिया, नारद मुनि, और नारद जी को पकड़ते ही उन्होंने बोला कि क्या है तेरे पास, सब कुछ मुझे दे। बोले मेरे पास तो एक तंबूरा बैठ के बजा ले ले। बोले तंबूरा नहीं, मूल्यवान चीज क्या है? बोले मूल्यवान चीज तो ज्ञान है, ज्ञान, नॉलेज। किस जेब में? बोले निश्चित रूप से तू भाई नरक ही जाएगा, क्योंकि ज्ञान दिमाग में होता है। तो फिर नारद तुझे मरना होगा कि मैं तेरे दिमाग को निकाल के उसको पका के खा के सारा ज्ञान ले लूंगा। नारद को लगा ये तो कोई तगड़ी चौथ है। उन्हें बोला भाई तेरा, तू जिस दिन मरेगा ना बेटा वाल्मीकि, उस दिन तू नरक में जाएगा, फिर पता चलेगा तुझे किसे कहते हैं ज्ञान। तो, तो वाल्मीकि जी ने कहा what the hell is this, नरक क्या है? बोले नरक बेटा वो जगह है जहां तुझे तेल में पोस बड़े की तरह तला जाएगा और वहां के यमदूत तुझे चटनी लगा लगा के खाएंगे। बोले इतना भयानक जगह है ये भैया, मेरे को तो बचा भाई, मैं तो नहीं जाना चाहता वहां। बोले वहां जाने से बचने का एक ही तरीका है, खुद को बदल, प्रभु का गुणगान कर, प्रभु की भक्ति कर, राम का नाम ले। तो बोला ठीक है कोशिश करता हूं। अब उसने कहा इतने लोगों को सल्टा दिया, इतने लोगों को मार दिया कि राम जी का नाम ही नहीं निकल रहा उसके मुंह से। तो, तो उसने बोला भाई साहब एक और दिक्कत हो रही है। बोले क्या? मेरे तो मुंह से तो ये निकल ही नहीं रहा, ये क्या कितना भयानक शब्द है, निकल ही नहीं रहा, बड़ा कठिन है। बोले मैंने तुझे कौन सा चेकोस्लोवाकिया बोलने को कहा था भाई, राम ही तो बोलने को कहा था, निकल क्यों नहीं रहा मुंह से? अच्छा इतने लोगों को मार दिया तूने, एक काम कर, तूने लोगों को क्या किया, मारा है ना, एक काम कर तू तो मरा मरा बोल, मरा मरा मरा। तो बोला ठीक है। अब साहब जितनी बार मरा बोलता है, दो बार मरा बोलता है, तो मरा दो बार बोले से एक बार क्या बनता है, राम। तो मरा मरा बोले गया और ऐसे ऐसे राम नाम का उसके वर्णन करता गया, रोज उसके वो पूजा कीर्तन करने लगा, रोज इस नाम को उच्चारण करने लगा। धीरे धीरे उसमें बदलाव हुए और वो सदमार्ग की ओर आकर के वही वाल्मीकि जो किसी जमाने में डाकू हुआ करता था, उसने आगे जाके प्रभु श्री राम के लिए रामायण की रचना कर डाली। और इसलिए आज हम उन्हें वाल्मीकि नहीं वाल्मीकि जी के नाम से पुकारते हैं। और ये जी तभी लगा जब उन्होंने अपने अंदर मानसिक शोधन यानी कि शुद्धिकरण किया। ऐसे तो बिस्किट के नाम के आगे भी पार्ले जी लगता है, लेकिन इसका मतलब मानसिक शोधन थोड़ी ना है, वाल्मीकि जी वाला सेट होता है इसमें। तीसरे नंबर पर लिखो स्थानापन्न समायोजन, ट्रांसफरेबल एडजस्टमेंट। स्थानापन्न समायोजन, और हिंदी में लिखना खाली।
दोस्तों पता है ये क्या है? देसी भाषा में समझा देता हूं। एक उड़ता हुआ तीर यहां आ रहा है, समझ गए ना आप? बहुत समझदार हो चुके। एक उड़ता हुआ तीर इधर आ रहा है, अब साला अगर मैं मर गया तो ये, ये लग गया तो मैं मर जाऊंगा। अब साला मरेगा तो किसी का मरना तो तय है, मैं क्यों मरूं? ये आ रहा है। यही है स्थानापन्न। अपनी तरफ आते हुए उड़ते तीर को किसी दूसरे की तरफ झुका देना ही स्थानापन्न है। बोले गुरुजी वो कैसे? आपको याद होगा अभी कुछ महीने पहले ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ था, तीन चार एक साथ टकरा गई थी पटरी, काफी लोग मरे। उसमें देखो कैसे लोगों ने स्थानापन्न समायोजन किया। मोदी जी पहुंच गए साहब वहीं ऑन स्पॉट, और 12 घंटे तक वो आदमी वहां खड़ा रहा था ट्रैक पर, और उसने सीधा फोन लगाया रेल मंत्री को, कहां मर रहा है तू, कहां है यहां ट्रेनें उतर गई पटरी पे, तू काहे का रेल मंत्री है बे, कहां है साला, तुझे हटाऊंगा मैं, दूसरे को दूंगा ये प्रभार। तो रेल मंत्री देखा साला उड़ता हुआ तीर मेरे तरफ आ रहा है। बोले, मे-, मेरी गलती नहीं है, तो, अ, रेल अधीक्षक की है। अब रेल अधीक्षक, हाँ भाई रेल अधीक्षक तू मरेगा, अब तेरी जिम्मेदारी थी। बोले साहब मैं कोई मेरे छाती पर थोड़े ना ट्रेनें चढ़वाऊंगा, ये मेरी काम है क्या? ये काम है टीटी का। फिर वो उड़ता हुआ तीर टीटी की तरफ गया, टीटी देखा मैं मरा, मेरे बीवी बच्चे भूखे मरेंगे, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं थी साहब, वो, वो उस समय वो जो लोको पायलट था ना यहाँ का, वो उसकी जिम्मेदारी थी। लोको पायलट तो रहा, लोको पायलट का मेरी जिम्मेदारी नहीं थी, वो झंडी दिखाने वाला ना करम फुटा, वो डी ग्रुप का, वो ट्रैकमैन, उसी गलती थी। अब ट्रैकमैन की तरफ आगे उड़, अब ट्रैकमैन की बात तो कोई बचता ही नहीं। वो देखे मैं किसकी तरफ भेजूं, ला घोप दे, और बस आप उसका खुद के ऊपर ले लिया और बोले कौन मरा, वो ग्रुप डी वाला, वो जो ट्रैकमैन होता है ड्राइवर, उसके साथ में जो झंडे वंडे दिखाता है ट्रेनों की पटरियां सेट करता, वो मारा गया, वो सस्पेंड हुआ। इसका मतलब उड़ता हुआ तीर सबसे पहले छोड़ा गया था प्रधानमंत्री के द्वारा, उसके ऊपर रेल मंत्री पर, रेल मंत्री ने रेलवे अधीक्षक पर, रेलवे अधीक्षक ने टीटी पर, टीटी ने पायलट पर, पायलट ने ग्रुप डी के ट्रैकमैन पर, और ट्रैकमैन मारा गया। इसका मतलब ये बार बार लोगों ने अपनी तरफ आते हुए उड़ते तीर जो दूसरों की तरफ डाइवर्ट किए ना, इसी को क्या कहा जाता है? स्थानापन्न। लिखिएगा, अपनी जिम्मेदारी, अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालकर, अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालकर स्वयं को बचा लेना, अपनी जिम्मेदारी दूसरों पर डालकर स्वयं को बचा लेना स्थानापन्न समायोजन कहलाता है।
स्थानापन्न समायोजन कहलाता है। ऐसा तो कई बार हम घर पे भी करते हैं। जैसे मेरा छोटा भाई, मेरे का पापा ने बिजली का बिल जमा करा देना आज, उस समय फोन पे वगैरह नहीं हुआ करते थे ना, हम कमाते थे। आजकल तो बिजली, अरे कौन सा बिजली बिल पापा जी, वो तो करवा दिया मैंने तो, पहले वही लाइन में लगना ई मित्र वाले के। तो पापा जी ने बोला यार वो जाके वो बिजली का बिल जमा करा था। हम पापा जी क्या बड़े स्ट्रिक्ट रहे हमारे शुरू से, अधिकारी जो होते हैं वो तो अधिकारी जैसे नियम कानून कायदे जानते हैं। हाँ पापा मैं जरूर करा दूंगा। अब उस दिन दोस्तों के साथ में क्रिकेट खेलने निकल गया। अब मुझे याद आई अचानक से साला ई मित्र बंद होने में आधा घंटा ही रहा है। अब मैं सोचा किसको मरो, भाई बैठा, अरे सुन वो बिजली का बिल जमा करा देना, पिताजी कह के गए। हाँ ठीक है भैया, वो क्या है, लक्ष्मण है मेरा। तो मैंने बोला यार वो करवा देना, लेकिन मैं राम नहीं हूं ना, दिक्कत ये है, वो मेरा लक्ष्मण है। तो बोला करा देना। हाँ हाँ भैया करवा दूंगा, आपने कहा बिल्कुल करा दूंगा, पर ये नहीं कहा कि अभी करवा जा, जा भाग, क्योंकि वो भी कुछ कर रहा था पढ़ाई वढ़ाई। अब साहब हमारे पिताजी आते हैं शाम के टाइम, बिजली का बिल जमा करा दिया क्या? अब मुझे पता है ये भाई साहब अगर इनको मैंने बोल दिया नहीं तो यही सूतेंगे अड़ा पटक के, क्या बिजली का बिल? आ, अच्छा अच्छा वो जो सुबह आपने कहा था, मतलब छोटे भाई कह दिया था मैंने तो, छोटे भाई कह दिया था, पक्का कह दिया था। बोला हाँ, कहाँ मर रहा है वो? फिर मैंने बोला आ रहे आ जाओ भाई। फिर बोला हाँ हाँ पापा बिजली का बिल जमा कराने कह दी थी क्या भैया ने? बोला हाँ कह दी थी, करा दिया। बोले नहीं, बस उसके बाद ये नहीं सुना कि क्या थप्पड़ भाई सुन। अरे मैं यहाँ फिर बाद में भैया आपने मैं पिटवा दिया, ये क्या है वो क्या है। बेटा देख समझदार है तू, जीवन में छोटा बना है तो, तो उसका फायदा उठा, यही मौके हैं, ये अनुभव है जीवन के। <laughs> तो मेरी तरफ उड़ता हुआ मैंने उसकी तरफ, तो ये कर देते हैं हम कभी कभी अपना दोषारोपण हम दूसरे पे कर देते हैं, चाहे घर में वो भाभी ननद पे कर दे कि ननद भाभी पे कर दे, ये बचा हुआ एक इंसान रहेगा बुआ जी, वो कभी नहीं फंसती कहीं भी जगह। चलिए साहब, तो तीनों प्रकार आपने पढ़ डाले हैं। एक में आपने चित्रकारी, ड्राइंग फ्रॉइंग ये करी तो वो रचनात्मक हो गया। एक में आपने अपनी बुराइयों को त्याग के अच्छाइयों को अपना लिया तो मानसिक शोधन हो गया। आपने अपना उड़ता तीर दूसरे की तरफ डाइवर्ट कर दिया तो स्थानापन्न हो गया। क्लियर है मामला? क्या कंसेप्ट क्लियर है पूरा? नेक्स्ट हेडिंग लगाओ, समायोजन की प्रकृति या इसकी विशेषताएं। मतलब जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो वो क्या है क्या नहीं है, किसे कहते हैं समायोजन। वैसे तो आपको पता लग गया है कि परिस्थिति के हिसाब से ढाल लेना समायोजन, पर और भी कुछ बातें हैं जो पेपर में आ जाती हैं। ज्यादा नहीं, सात आठ बिंदु लिखाऊंगा और उनमें से एक दो बिंदु ऐसे हैं जो पेपर में आ चुके हैं, तो उनको इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा।
पहला बिंदु पेपर में आ चुका है जो मैं लिखाने वाला हूं, पर वो सवाल के रूप में पूछ रहा हूं, जवाब देना। समायोजन की प्रक्रिया को माना गया है, और दिमाग को तसल्ली से रिलैक्स होकर सवाल सुनना फिर जवाब देना ना। समायोजन की प्रक्रिया को माना गया है, चार ऑप्शन, रेखीय प्रक्रिया, वर्तुलाकार का, वर्तुलाकार प्रक्रिया, स्थिर प्रक्रिया या गतिशील प्रक्रिया। बोलो गतिशील क्यों? क्योंकि जब तक हम जिंदा हैं हमें एडजस्ट ही करते रहना है। जब तक जिंदगी रहेगी तब तक समायोजन चलता रहेगा। भाई लिख दीजिए पहला बिंदु ये, समायोजन जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। समायोजन जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। सामने लिखा है ना, दुख क्यों पा रहा है, जीवन क्या, ये देख इधर, समायोजन जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ब्रैकेट में एक और चीज लिखना मेरे भाई, इसी को सतत भी कहा जाता है और इसी को गतिशील भी कहा जाता है। यह भी ब्रैकेट में लिख देना, सतत ऑब्लिक गतिशील। अब सामने देखो, ये मैंने क्या लिखा हुआ है, क्या? हाँ, इट्स अ डाइपोलर प्रोसेस, यानी कि समायोजन में दो ध्रुव होते हैं। अब इन दो ध्रुवों को जानना आपके लिए बड़ा मुश्किल नहीं है। आप भी यहां पर PTI की जंग लड़ने आए हैं, जंग, और इस जंग के दो ही परिणाम होंगे, या तो आपको सफलता मिलेगी या असफलता मिलेगी, जो हमें किसी भी हालत में मंजूर नहीं इस बार। समझ रहे हो ना? इस बार का युद्ध हमें जीतना है, और इस बार के युद्ध में यह नहीं होना चाहिए कि आ, हम 500 बच्चे बैठे हैं तो हम 400 का हो जाए, 100 मर जाए कहीं जाके, नहीं, 500 के 500 का होना चाहिए इस बार। और इस बार कोई ये शिकायत भी नहीं कर सकता कि मेरे 40% से कम रहेगा गुरुजी फर्स्ट पेपर, वो तो कहीं जाके मर ही जाओ मेरे लिए कल से। इस बार ये 40% का टंटा जो खत्म हुआ है ना, अगर इसका फायदा आप लोगों ने नहीं उठाया, आप में से अगर कोई दोबारा रिपीट मुझे दिख गया अगले बार, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मैं ये चाहता हूं कि इस बार बैच की बैच सेलेक्ट हो साला, जहां जाए वहां हम ही दिखें कि यार कौन है, बोले साहब target plus वाले छोरे हैं, वाह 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 साहब, सारे स्कूलों को रंग डालो अपने रंग में, सब स्कूलों में कब्जा कर लो साला आतंकवादियों की तरह।
इसका मतलब इस बार हमें सबको सेलेक्ट होना है, और इसके लिए चाहे एक दूसरे की हेल्प आप करें, ग्रुप स्टडी करें, कुछ भी करें, हर हथकंडा अपनाओ, लेकिन इस बार सिलेक्शन लेना है। और ऐसा कोई मास्टर यहां पर हल्का नहीं है जो तुम्हें पढ़ाएगा और उसका पढ़ाया हुआ नहीं आएगा। चालीस परसेंट छोड़ो, सत्तर पिचहत्तर परसेंट आपके आराम से हंसते हंसते बनेंगे, लेकिन इस बार हमें PTI बनना ही है। बनोगे ना सब? आवाज आई नहीं आता, थोड़ा खुल के बोलो। हाँ, तो वैसे ही हर लड़ाई के दो परिणाम होते हैं, हार या जीत। वैसे ही इसके दो ध्रुव हैं कि या तो समायोजन की जंग में आपका समायोजन हो जाएगा, अन्यथा आपका कुसमायोजन यानी असफलता मिलेगी। और इस लाइन को एक्सप्लेनेशन के साथ में हम लिखेंगे अगली कक्षा में। आज के लिए इतना ही। That's it and that's all for today. Love you all, thank you. यही हूं।